रामाय राम भद्राय राम चंद्राय वेद से रगुनाथाय नाथाय सीताय पतिय नमहा स्री राम लाला भगवान के भारत माता के सर्यू माता के जैजै सीता राम राम उत्सो के आज के सकारिकरम के मुख्यतिते दुनिया के सबसे लोक प्रिय राजनेता भारत के मानने प्रधान मंत्री आधनिया सी नरेंद्र मोदे जे रास्तिय स्वयम सिवक संग के मान्निय सरसंग चालक सरदे डॉक्टर मोहन भागवत जी प्रदेश की मान्निय राज्यपाल सिमती आनंदी वेन पटेल जी सिराम जन्भूमी तीर्थ छेतर न्यास के अध्यक्स पूझय महंत निर्थ गोपाल दास जी सिराम जन्भूमी तीर्थ छेतर न्यास के कोसा ध्यक्स पूझय स्वामी गोविंद देवगिरी जी महा सचीव सम्मानेशी चंपत राय जी देश के कोने कोने से यहां पर पधारे पूज्य संत जन अपने अपने छेतर के नेत्रुत देने वाले सभी पस्तित महानुभाव रामत सो के इस पावन पर्व के उसर पर आधनिय प्रधानमंत्री जी का मैं आप सब की ओर से हिर्दै से स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ इस उसर पर पधारे राश्तिय स्यम सिवक संग के सरसंग चालक आधनिय डॉक्टर मोहन भागवजी का अन्य समागत अतितियों और महानुभावों का मैं हिर्दै से स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ प्रवु राम लड़ा के भव्य दिव्य और नभ्य धामे बजार पिराजने की आप सभी को कोटी कोटी बधाई पांच सो वर्सों के लंबे अंतराल के उप्रांथ आज के इस चर्चिर प्रतिक्षित मौके पर अंतर मन में भावने कुछ ऐसी है क्योंने ब्यक्त करने के लिए सब्द नहीं मिलना है मन भावुक है भाव विबोर है भाव विवल है निश्चित रूप से आप सब भी ऐसा मैसूस कर रहे होंगे आज से इतिहासिक और त्यंत पावन अस्वर पर भारत का हर नगर हर ग्राम अयोध्याधाम है हर मार्ग से राम जनभूमी की और आरा है हर मन में राम नाम है हर आँख हरस और संतोस के आँसू से भीगा है हर जिवा राम राम जप रही है रोम रोम में राम रमे है पुरा राष्ट राम में है ऐसा लगता है हम त्रेता युग में आ गए है आज रगु नंदन रागो राम लला हमारे हिर्दे के भावों से भरे संकल्प सुरूप सिंगहासन पर विराज रहे हैं आज हर राम भक्त के हिर्दे में प्रसनता है गर्व है और संतोस के भाव है आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिक्सा थी भाव विभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दी बतीत हो गई दर्जनों पीडिया अधूरी कामला लिए इस धराधाम से साकेत धाम में लीन हो गई किन्तो प्रतिक्सा और संगर्स का करम सतत जारी रहा सिराम जन्भू में संभूत विश्व में पहला ऐसा अनूठा प्रकंडर होगा जिसमें किसी राष्ट के बहुत संक्यक समाज ने अपने ही देश में अपने अराध्य के जनमस्थली पर मंदिर निर्माण के ले इतने वर्सों तक और इतने अस्तरों पर लड़ाई लड़ी हो संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहंगों, बुद्धी जीवियों, राजनेताओं, जन्जातियों, सहीद समाज के हर वर्गने जाति पाति, विचार दर्सन, उपासना पद्दतिसे उपर उठकरके राम काज के लिए स्वयम को सर्ग किया अंततह वासुप आउसर आ ही गया, जब कोटी कोटी आस्तावानों के त्याग और तब को पूर्टा प्राप्त हो रही है आज आत्मा प्रफुलित है, इस बात से कि मंदिर वही बना है, जहां बनाने का संकल्प लिया था संकल्प और साधना की सिद्ध के लिए हमारी प्रतिक्सा की इस समाप्ति के लिए और संकल्प की पूर्टा के लिए आधनिये प्रधान मंत्री से नरेंदर मोदी जी का हिर्दै से आभार और अभिनंदन माने प्रधान मंत्री जी, 2014 मैं आपके आगमन के साथ ही भारतिय जन्मानस कह उठा था कि मोरे जिय भरोस दिड़ सोई, मिलही राम सगुन सुब होई, अभी गर्वग्रे में बैदिक विधी स्विधान से राम लला के बाल विग्रह के प्राण प्रतिष्टा को हम सब साक्सी बने हैं, अलोकिक छवी है हमारे प्रभु की बिल्कुल वेसे ही जैसे तुलसी दास जी ने कहा, कि नवा कंज लोचन, कंज मुख, कर कंज पद कंजारुनम धन्य है वज सिल्पी, जिसने हमारे मन में बसे राम की स्चवी को मूर्त रूप प्रदान किया है बिचारों और भावनाओं की बिहलता के बीच, मुझे पूज संतों और अपनी गुरु परंपरा का पुर्णे स्मरण हो रहा है आज उनकी आत्मा को असीन संतों सरानन्द के अन्भूति हो रही होगी जिन परंपराओं की पीडियां सिराम जन्भू में उक्तिक गिवक में अपनी आहुति दे चुकी है उनकी पावन इस मिर्तियों को मैं यहां पर कोटी-कोटी नमन करता हूँ सिराम जन्भू में महायग्यन केवल सनातनास्ता और विश्वास की परिक्सा का काल रहा बलकि संपूर्ण भारत को एकात्मता के सूत्र में बांधने के लिए राष्ट की सामिक चेतना जाग्रण के धे में भी सफल सिद्धु हुआ है सदियों के बाद भारत में हो रहे इस चिर्प्रतिक्सित नौबिवान को देख अयोध्या समेथ पूरा भारत का वर्तमान आनंदित हो उठा है भाग्यवान है हमारी पीड़ी जो इस राम काज के साक्सी बन रहे है और उससे भी बड़ भागी हैं वो जिनोंने सर्वस्व इस राम काज के लिए समर्पित किया है और करते चले जा रहे हैं जिस अयोध्या को आउनी की अमरावती और धर्ती का वेकुंड कहा गया वो सद्यों तक अब सिप्त थी उपेक्सित रही सुन्योजित क्रिस्कार जेलती रही अपनी ही भूमी पर सनातनास्ता पद्दलिद होती रही चोटिल होती रही किंतुराम का जीवन हमें सैयम की सिक्सा देता है और भारतिय समाज ने सैयम बनाई रखा लेकिन हर एक दिन के साथ ही हमारा संकल्प और भी दिड़ होता गया और आज देखे पुरी दुनिया अयोध्या के वैभव को निभार रही है हर कोई अयोध्या आने कौतुर है आज अयोध्या में त्रेता युगीन वैभव उतर आया है दिख रहा है यह धर्मनगरी विश्व की सांस्कृतिक राजभानी के रूप में प्रतिष्ठित हो रही है पुरा विश्व दिब्ब्य और भब्य योध्या का साकसाथ कार कर रहा है आज जिस सुन्योची त्यम तीब्रकति से योध्या पुरी का विकास हो रहा है वह प्रधान मंत्री जी के दिड़ संकल्प इच्छा सकते और दूर दरिस्ता के बिना संभव नहीं था कुछ वर से पहले एक कल्पना से परे था कि योध्या में एरपोर्ट होगा यहां के नगर के भीतर चार लेन की सड़के होंगी सर्यूजी में कुरूच चलेंगे अयोध्या की खोई गर्मा वापस आएगी लेकिन मित्रों डवल इंजन की सरकार के प्रियाज से आज आप सब के सयोग से सब साकार हुआ है सांस्कृतिक अयोध्या आयुस्मान अयोध्या स्वच्च अयोध्या सक्सम अयोध्या सुरम्य अयोध्या सुगम्य अयोध्या दिव्य अयोध्या और भव्य अयोध्या की रूपे पुन्रद्धार के लिए हजारों करोड रुपे वर्तमान में यहां पर भौतिक विकास के लिए लग रहे हैं राम जी की पेड़ी नया घाट गुपतार घाट ब्रम्म कुंड भरत कुंड सूरज कुंड विभिन्न कुंडों के काया कल्प संग्रक्षन संचालन रख रखाओं के कार्य हो रहे हैं रामेंड परंपरा की कल्चर मेपिंग कराई जा रही है राम बंगमन पत पर रामेंड वीथिका का निर्मान हो रहा है नई अयोध्या में पुरातन संस्कृति और सब्वेता को संग्रक्षन तो होई रहा है भौश्य की जरुपतों को देखते वे आधनिक पैमाने के अनसार सभी नगरिये सुब्धाएं भी विक्सित हो रही है इस मौक्स दाइनी नगरी को आधनिये प्रधान मंत्री जी के पेणा से अब सॉलर सीटी के रूप में भी विक्सित किया जा रहा है पुरी अयोध्या में विश्व के सनातन आस्तावानों संतों प्रयटकों सोधार्तियों जिग्यास्यों के प्रमुक केंद्र के रूप में से बनाने की और से अग्रसर किया जा रहा है यह एक नगर या तीर्थवर का विकास नहीं है यह उस विश्वास की विजय है जिसे सत्य में वो जैते की रूप में भारत के राजचिन मेंगिकार किया गया है यह लोक आस्ता और जन विश्वास का विजय है भारत के गौरव की प्रनरप्रतिष्टा है अयोध्या का दिब्यद्रिपोट्सों नए भारत की सांस्कृतिक पहचान बन रहा है और स्री राम लिला की प्राण प्रतिष्था का समारो भारत की सांस्कृतिक अंतरात्मा को संब्रस की एक अविव्यक्ति सिद्ध कर रहा है स्री राम जन्वोई मंदिर की अस्तापना भारत के सांस्कृतिक पुनर जागनन का अध्यात्मिक अनुस्थान है ये राष्ट मंदिर है निसंदे सिर्राम लिला विग्रह की प्रान प्रतिश्था राष्टि ये गौरव का एक एथ्यासिक अउसर है निश्चिंत रहिए प्रवराम की किरपा से अब कोई अयोध्या की परिकर्मा कुएं बाधा नहीं बन पाएगा अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गड़गडा हट नहीं होगी करफ्यू नहीं लगेगा अभी तो यहां दिपोट्सो रामोट्सो और यहां की गलियों में सिर्राम नाम संकृतन से यहां की गलियां गुंजाए मान हों क्योंकि अवदपुरी का मैं रामलला का विराजना रामराज्य की स्थापना की उद्गोशना भी है रामराज्य बैठे तिरलो का हरसित भये गये सब सोका रामराज्य भेदभाव रहित समरत समाज का द्योतक है और हमारे सस्री प्रधान मंत्री जी की नीतियों, बिचारों और योजनाओं का अधार है भव्य दिव्य राम जन्भुई मंदिर के सपन को साकार रूप देने में योगदान देरने वाले सभी वास्तुविदों, अभियंताओं, सिल्पियों और सिर्राम जन्भुमी तीर्त छेतर न्यास के सभी पदादी कारियों को हिर्दै से धन्यबाद, पुना आप सभी को राम लला के बिराजने की इस एथियासिक पूर्ण घड़ी की बधाई आदरिय प्रधान मंत्री जी, आदरिय सरसंग चालक जी, माने राज्यपाल महोदिया और आप सभी महानुभाओं का में एक बार फिर से, हिर्दै से स्वागत और विनंदन करते वे हम सब जो संकल्प पुरवजों ने लिया था, उसकी सिद्धी की भी सभी को बधाई देते वे प्रवु के चर्णों में एक बार पुना नमन करते वे पुरे प्रदेश और देश्वास्यों को आज के स्रामत्सों के उसर पर कोटी कोटी बधाई और अमिनंदन देते वे अपनी बानी को बिराम देता हूँ जै जै सीताराम